Hello guys hello guys what's up मेरा नाम है, पता ही है भाई आपको। आज हम देखेंगे information about hackers by I study I study अब बताएगा हैकर के बारे में इंफॉर्मेशन भाई ये तो बहुत ही बड़ा हो गया यार। चलो अभी देखते हैं क्या होता है हैकर्स। तो अभी यहाँ पे दिख रहा है हमें टाइप्स ऑफ़ हैकर्स। भाई हैकर हैकर है, समझो अभी एक रमेश नामक एक बंदा है, अगर रमेश का अकाउंट अगर किसी ने हैक कर लिया और उसका बैंक अकाउंट का जो भी डिटेल्स है वो किसी ने चुरा लिया या फिर कुछ भी बेच दिया वो डेटा किधर भी और उसके पैसे गायब हो गए। सो दो बंदे जब बात करते हैं ना रमेश के बारे में तब वो हैकर हैकर करते हैं, उन्हें पता कुछ भी नहीं होता। अगर तीसरा मेरे जैसे जाएगा और पूछेगा कि भैया हैकर मतलब क्या, क्या बताओ ना यार आप, अब अगर आप इतना बोल ही रहे हो तो बता दो हैकर मतलब क्या होता है। सो आज हम उसी टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं कि हैकर क्या होते हैं, वो क्या करते हैं। So hacking is definitely made a whole a whole new turn, especially when it comes to how another person can access someone else's computer. एक बंदा भाई अगर दूसरे बंदे का क्या बोलते हैं, अगर कंप्यूटर अगर वैसे ही एसेस करने मतलब एसेस करने लगा तो उसे ही हैकिंग कहते हैं, है ना। सो देखते हैं अभी। Hackers are typically divided into the following categories: black hat hackers, white hat hackers and grey hat hackers. देखिए ये वाइट, ग्रे और ये ब्लैक। तो हम ऐसे सिंटैक्स से पढ़ेंगे। पहले ब्लैक हैट हैकर्स देख लेंगे, जो कि ऑलमोस्ट सब जन को पता ही रहेगा कि ये क्या करते हैं क्या नहीं। ग्रे और वाइट का बाकी आपको देखना पड़ेगा। सो चलो गाइस नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अभी अभी हम ब्लैक हैट हैकर्स के बारे में बिल्कुल डिटेल में इंफॉर्मेशन लेंगे। तो कौन होते हैं ब्लैक हैट हैकर्स, देखते हैं। Black hat hackers also known as criminal hackers और crackers. These people are those that maliciously gain access to another system for selfish gain. They are typically hack electronic devices or modify, steal or delete critical files for their personal gain. पैसे कमाने के लिए अगर खुद का भी को, कुछ अगर मोटिव हो तो वो ऐसे कुछ कामों को अंजाम देने के लिए ब्लैक हैट हैकर्स हैकिंग का इस्तेमाल करते हैं। सो ये ब्लैक हैट हैकर्स अरेस्ट हो सकते हैं अगर ये पकड़ में आ जाए तो। और 90 तो नहीं बट 80 परसेंट केसेस में ये पकड़े ही जाते हैं, क्योंकि भाई जितने ब्लैक हैट हैकर्स हैं ना, उतने ही उन्हें पकड़ने वाले भी है। सो ब्लैक हैट हैकर्स ये होते हैं मतलब जो अपन ने जो पहले जो रमेश की जो के, केस ली थी ना, जिसमें वो रमेश का अकाउंट हैक होके वो मतलब चला गया था, क्या बोलते हैं उसका पैसा चला गया था। सो वो ब्लैक हैट हैकर ने किया था। सो अभी ये हुआ black hat hacker. So black hat hackers का अगर आपका डाउट क्लियर हो गया हो तो चलिए अभी सामने जाते हैं, मतलब आगे जा, आगे बढ़ते हैं यार, जाते थोड़ी आगे बढ़ते हैं। ओ वाइट स्क्रीन, वाइट स्क्रीन पे वाइट हैट हैकर, सो भाई मजा आ गया। वाइट हैट हैकर अब क्या होते हैं? ब्लैक हैट हैकर्स काली टोपी पहनते, वाइट हैट हैकर वाइट टोपी पहनते, हो गया यार डिफरेंस। ऐसी कोई बात नहीं है। वाइट हैट हैकर और ethical hacker, white hat hacker को इथिकल हैकर भी बोला जाता है। क्यों? अभी देखते हैं। वाइट हैट हैकर को इथिकल हैकर भी बोला जाता है। Discover ways on how device system can be exploited in order to learn how people can defend themselves against possible attacks. These ethical these ethical hackers also make it a point that the security services they issue are updated. They uh, do this by being um, on the uh, lookout and uh, ac- uh, um, actively digging for the newest exploits uh, and new system vulnerabilities. Vulnerabilities. अभी ये सब कुछ डेफिनेशन है जो कि मुझे बहुत पागल कर रहा है। ये बहुत बड़ी डेफिनेशन है इसकी, ये आपके समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है मुझे नहीं पता, बट समझ में आ ही रहा होगा। तो वाइट हैट हैकर और इथिकल हैकर करते क्या है? सो ऐसे रास्ते ढूंढते हैं जिस रास्ते से कोई दूसरा बंदा आपकी सिस्टम चेक कर सकता है, अम, आपकी इंफॉर्मेशन चुरा सकता है। सो ये ऐसे रास्ते ढूंढते हैं और लोगों को बताते हैं कि ऐसे ऐसे आपका अकाउंट हैक हो सकता है, आप इससे सिक्योर रहिए। जैसे हर एक बंदा वीडियो में बोलता अरे भाई पासवर्ड अच्छे से रखा करो, पासवर्ड पे ही हैकिंग होती है, पासवर्ड पे ही हैकिंग होती है। अबे तो पासवर्ड पे होती है मानता हूँ मैं, तभी क्या करे, अच्छा है भाई पासवर्ड पे तो पासवर्ड पे होती है हैकिंग, तो सिर्फ पासवर्ड पे डिपेंड नहीं होती है। अगर आपने पासवर्ड ही गलत रखा है, मतलब इजी रखा है, तो कोई कर सकता है हैकिंग, बट पूरी नहीं होती यार। कुछ कुछ बंदे तो भैया पासवर्ड बाईपास करके डायरेक्टली अकाउंट में घुस जाते हैं।
ऐसे बंदों के मुँह हमें नहीं लगना है। चलो यार आगे चलते हैं। वाइट हैट हैकर्स ये होते हैं। आगे गए को चलते हैं, बाकी का तो रह गया है। Ethical hacker also make a point that security services the issue are updated. अच्छा, मतलब देखिए वो क्या करते हैं, वो हैक करके देखते हैं और जो भी सिस्टम है उसके वर्नरेबिलिटीज, मतलब वर्नरेबिलिटीज बताते हैं। वर्नरेबिलिटीज बताते हैं मतलब ये बताते हैं कि भाई ये सिस्टम में अगर आप डेटा रखोगे तो ऐसे ऐसे वेज से हैकर आपका डेटा चुरा सकता है, ये वो बता देगा। मतलब <laughs> ये वाइट हैट हैकर बताएगा और ब्लैक हैट हैकर वही इंफॉर्मेशन चुरा के सेल्फिश सेल्फिश काम करने लगेगा। सो, हो गया आपका टॉपिक क्लियर। अगर आपको इसमें और कुछ डाउट होता है सो आप मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। मैंने पिछले महीने में एक वीडियो बनाया था information about operating systems, so उसे भी एक बार चेक कर लेना। जिनको ऑपरेटिंग सिस्टम्स की जानकारी नहीं है उनके लिए वो बहुत फ़ायदेमंद वीडियो है। सो चलो अभी आगे बढ़ते हैं। ओ भाई, ग्रे हैट हैकर्स बचे कुछ यही है भैया। अब ग्रे हैट हैकर्स का कुछ गलत ही सीन होता है, ऐसा ही गलत सीन होता है भैया। <laughs> अच्छी बात है। ये as the name suggest, they are driven by white and black hat hacking motivation. They are also ones who employ bo- both legal and illegal techniques to exploit or improve a system. However, if a grey hat hacker exploits another person's system, he typically makes a point to inform the owner of exploit made and then offer suggestion on what can be done to buff up system security. Grey hat hacker करता क्या है, सो मजाक मजाक में भैया हैकिंग कर देता है, सामने वाले का सिस्टम में घुस के हैकिंग कर देता है, हैकिंग कर देता है, कर देता है। सो हैकिंग करने के बाद में वो उसको बताता भी है कि भैया ये ये लीगल इलीगल दोनों टेक्निक्स इस्तेमाल करके वो जो भी उसका सिस्टम का ओनर है, जिस पर्सन की सिस्टम उसने हैक की है, सो उसको वो इन्फॉर्म कर देता है कि भैया ये ये आपके सिस्टम में ये कुछ कमियाँ हैं, आप इसे सुधार लीजिए। इनके मोटिवेशन दोनों होते हैं, वाइट भी होते हैं और ब्लैक भी होते हैं। मतलब ये काला पैसा भी छुपाते हैं और वाइट पैसा जो जो मतलब जो <laughs> सफ़ेद रंग का जो पैसा होता है वो भी छुपाते हैं, ऐसे वाले लोग होते हैं ये। ग्रे हैट hackers का एक और पॉइंट है, आपने सुना होगा जो G T A Vice City वगैरह ऐसे जो गेम है ना, ये बड़े बड़े गेम्स, सो ये गेम अगर किसी को फ्री में खेलना हो सो ये भाई वो हैक करते हैं यार। मतलब ये पैसे के गेम है, ये ये हैक और क्रैक करके सामने वाले को प्रोवाइड कराते हो और उससे पैसे लेते हैं। पैसे नहीं लेते, फ्री में प्रोवाइड कराते हैं। कोई कोई मतलब ऐसा भी करता है, समझो दो हज़ार रुपये का गेम है या फिर पाँच सौ रुपये का गेम है, सो उसे पाँच सौ रुपये का गेम को अगर कोई सौ रुपये में आपको बेचेगा तो आप तो वो ले ही लोगे आप, क्योंकि आपका चार सौ रुपये का फ़ायदा होने वाला है। और वो तो भैया फ्री में वो क्रैक कर रहा है और आपका, आप उसे सौ रुपये दे रहे हो। क्रैक में भरोसा नहीं रखना, कोई भी सॉफ्टवेयर भी क्रैक वाला यूज़ नहीं करना है आपको। ज़्यादातर लोग भाई विंडोज़ भी क्रैक वाले ही इस्तेमाल करते हैं। ज़्यादातर लोगों में मैं भी हूँ यार, जाने दो इन्हें क्या पता चल रहा है अभी। चलो अच्छा हाँ, क्रैक यूज़ नहीं करना है आपको, आपको विंडोज़ वगैरह भी लीगल डालनी है। सो गाइस आज के लिए इतना ही। और हाँ, आपके लिए अगर एक आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई इसने महीना भर ये वीडियो तैयार करने के लिए लिया तो इसने क्या रिसर्च की, कौन से इसमें से रिसर्च की इसने, तो thanks for watching है। और this information is given by adjacent book. बस गाइस ये ये जो बुक है ना गाइस, ये बुक एक नंबर बुक है यार। ये बुक में मतलब मैंने स्टार्टिंग के पाँच छः पेजेस पढ़े हैं और ये वीडियो बनाया है, मतलब आप समझ सकते हो कतई लेवल की बुक है यार ये। Hacking beginner to expert guide, मतलब इसमें बताया जाता है। और बाद में जो टॉपिक है वो बहुत हार्ड है यार, वो पेनिट्रेशन वगैरह मैंने वो तो नहीं पढ़ा, बट शुरू के गिन के यार मैं छः पेज पढ़ा रहूँगा। और मुझे आज के वीडियो में जो भी है वाइट, ग्रे और ब्लैक हैट hackers के बारे में इससे इंफॉर्मेशन मिल गई है। मैंने जो आज डेफिनेशंस भी यूज़ किए, सच बोलूँगा झूठ नहीं बोलूँगा, इस बुक के पे ऐसा माउस का एरो रख के बोलूँगा कि ये इसी बुक में से ली गई डेफिनेशंस है। अगर आपको चाहिए तो अमेज़ोन पे आप ले सकते हैं। मैंने इसका पीडीएफ मतलब मेरे दोस्त ने मुझे प्रोवाइड करा है, सो मैंने उसे पैसे भी दिए हैं उसके। सो आप इसका पीडीएफ भी मतलब ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। सो इस बुक से मुझे ये ज्ञान मिला और मैंने वीडियो बनाया। So thanks for watching guys and subscribe मत करो, लाइक कर दो और डिसलाइक भी कर दो, और टाइम मिले तो वो लाल वाला बटन दबा देना। सब्सक्राइब मत करो, सब्सक्राइब करना बुरी बात है, लाल वाला बटन दबा दो बस।
तो गाइस अभी एंड करते हैं। Bye guys.